OnePlus 9RT जो इंडिया में जल्दी ही लॉन्च होने वाला है और ये कंफर्म हो चुका है और मैंने ऑलरेडी OnePlus 9RT का फर्स्ट इंप्रेशन का वीडियो अपलोड कर दिया। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड में मिल जाएगी, ज़रूर से देख ले। लेकिन कई लोगों ने कमेंट की थी कि अनबॉक्सिंग कहाँ पे है, वो जल्दी अपलोड करो, तो आप इस वीडियो में अनबॉक्सिंग देख सकते हैं। लेकिन अगर पूरा रिव्यू देखना है तो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। OnePlus 9RT जो कस्टमाइज E4 AMOLED display के साथ आता है, 120 Hz fast refresh rate, 600 Hz का टच सैम्पलिंग रेट, स्नैपड्रैगन की 888 चिपसेट, Sony IMX766 flagship camera sensor और सुपर फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। मेरा नाम मिलन है और आप देख रहे हैं Techie Street. और जैसे कि आपको पता ही है, लेटेस्ट जो अपडेट सबसे पहले हमारी चैनल में देखने को मिलते हैं, तो ऐसे ही लेटेस्ट जो अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे ही हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले अनबॉक्सिंग से शुरू कर लेते हैं। तो ये है OnePlus 9RT का लंबा सा बॉक्स, हर बार की तरह ही रेड कलर में देखने को मिल जाता है। टॉप में बड़े से लेटर में ब्रांडिंग मिल जाती है। बॉक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं तो ये एनवेलप के अंदर स्टिकर्स दिए गए हैं और सिम इजेक्टर टूल मिल जाएगा। फोन को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं और यहाँ पे ब्लैक कलर में केस देखने को मिल जाता है जो काफी प्रीमियम नजर आता है, जो प्लास्टिक का है। यहाँ पे 65 वोल्ट का वो पावर एडेप्टर मिल जाता है जो तेजी से फोन को चार्ज कर देगा। और ये है रेड कलर में Type C to A cable. अब यहाँ पे Type C to C cable देना चाहिए। फ़ोन की डिज़ाइन देखें तो OnePlus 9 Pro जैसी ही देखने को मिल जाती है और specially black colour almost OnePlus 9 Pro जैसा ही देखने को मिलता है। टेक्सचर बैक दिया गया है, यहाँ पे आप देख ही सकते हैं दोनों ऑलमोस्ट सेम ही नजर आते हैं। और बैक में एजी ग्लास का यूज हुआ है और पिरामिड पार्टिकल्स का भी यूज हुआ है जो मैंने बताया था पहले। बस 9RT में 3 कैमरा सेंसर्स मिल जाता है जो 9 Pro के अंदर 4 दिए हैं। फ़ोन की थिकनेस 8.295 mm की है और जो वेट है वो करीब 198.5 ग्राम्स का है। और कैमरा मॉड्यूल थोड़ा सा ऊपर दिया गया है, यानी स्लाइटली बम्पी है। लेकिन जैसे कि मैंने फर्स्ट इंप्रेशन के वीडियो में बताया था कि वेट डिस्ट्रीब्यूशन 1:1 का हुआ है, यानी ऊपर और नीचे दोनों सेम ही वेट मिल जाएगा। OnePlus 9RT में डिस्प्ले की बात करें तो 6.62 इंच की E4 AMOLED display मिल जाती है, 120 Hz की फास्ट रिफ्रेश रेट मिल जाती है और 300 Hz का टच सैम्पलिंग रेट मिल जाता है। लेकिन गेमिंग में आपको 600 Hz का टच सैम्पलिंग रेट मिल जाएगा। इस बार कई लोगों ने कमेंट में बताया है इसमें कलर OS मिलता है या ऑक्सीजन OS, लेकिन इस बार चाइना मॉडल में तो कलर OS 12 पे ही आया है जो एंड्रॉयड 11 के ऊपर बना है। लेकिन इंडिया में शायद ऑक्सीजन OS आ सकता है या तो फिर कलर OS। OnePlus 9RT के परफॉर्मेंस की बात करें तो स्नैपड्रैगन की 888 चिपसेट मिल जाती है जो फ्लैगशिप लेवल की चिपसेट है, LPDDR5 RAM मिल जाती है और UFS 3.1 storage.
यानी परफॉर्मेंस में कोई लैग देखने को नहीं मिलेगा। High end gaming high setting पे आसानी से इसमें खेल पाएंगे। और फ़ोन में कूलिंग सिस्टम भी अच्छी मिल जाती है, यानी टेम्परेचर अच्छा कंट्रोल किया है इसमें। ज़्यादातर हाई एंड गेमिंग में टेम्परेचर 40 के ऊपर चला जाता है, लेकिन यहाँ पे 36, 39, 40 के अराउंड रहता है। दोस्तों ये डेप्थ रिव्यू नहीं है, सिर्फ यहाँ पे मैं ओवरव्यू ही बता रहा हूँ। डेप्थ रिव्यू मैं 2-3 दिन के बाद अपलोड करने वाला हूँ। OnePlus 9RT में कैमरे की बात करें तो rear facing triple camera setup मिल जाता है, जहाँ पे प्राइमरी 50 मेगापिक्सल का Sony IMX766 flagship sensor लगा है, सेकेंडरी 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर मिल जाता है और थर्ड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर मिल जाता है। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। फोन में 4K video भी 60 FPS से रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप यहाँ पे फोटोज देख सकते हैं। फोन में बैटरी की बात करें तो 4500 mAh की बैटरी मिल जाती है और बैटरी को चार्ज करने के लिए 65 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल जाता है, जो करीब 29 मिनट्स में ही बैटरी को 0 to 100% charge कर देगा। OnePlus 9RT की प्राइस की बात करें तो मुझे कमेंट में बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि प्राइस क्या रहेगी। इसकी जो प्राइस है वो 40 से 45,000 तक आ सकती है। अभी ऐसे न्यूज़ आया है जो OnePlus 8T की जो प्राइस थी उसी सेगमेंट में ये आने वाला है, यानी 40 से 45K के अराउंड आ सकता है ये। जैसे ही अपडेट मिलता है कुछ प्राइस के अराउंड, आपको मैं जल्दी से अपडेट दे दूंगा। और दोस्तों OnePlus 9RT के इन डेप्थ रिव्यू के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं OnePlus 9RT के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में आना चाहिए, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling.